हेलो हेलो वीडियो देखने वालो जी हाँ पीछे जमा जम बारिश हो रही है और बारिश में लजीज शानदार मच्छी खाने को मिले फ्राइड तंदूर वाली और मुर्गे शुर्गे कहां आया हूँ मैं इस बारिश में खाने चलिए मेरे साथ लेट्स को मैं अमबाला किसी और कहां पर सरदार जी फ्रांटियर वाले पर जी हां यहां पर आठ साल पहले मैं जो मोबाइल से शूट किया करता था तब मैंने वीडियो बनाया था आज मैं वापस लोट के आया हूँ देखते हैं कि वो पहले जैसा मज़ा है या नहीं चलिए सर्दार जी से भी मिलवाते हैं और इनका मेन्यों भी दिखाते हैं सर्दार जी से मिलवाने से पहले आप यह देखिए टेक वे काइंड अफ चोटी सी दुकान है और कोई सिटिंग स्पेस नहीं है बार्टेवल नहीं है लेकिन यह गाडियों में सर्फ कर देते हैं यहां का गुगल मैप लोकेशन और यहां पहुचना बड़ा असान है जो लगियों सरस्फ चाते आए तौ असानी से पहुच जैए गुर्णाम सिंग जी जी हां गुर्णाम सिंग इन्हे टिया तुकान को चया रही है और भाट इनका बेटा भी हाँ चला रहा है किनने साल हो गया और शोरू तो आफसारी मीने रहने है को मच्छी रहती है और मच्छीङ को रही और जवES, रही और जो बारा मेन जना को इता है क मच्छी और जो सर्दियों जो ठाइख रहती है? आपके किनने बजे खुल जाँ दिया दुकान चार बजे एक सीजन आजएगा चार बजे खुल जाएगी आज ये पंच ये खुल जाँड़ी तक और किसी को चुट्टी बगएरा चुट्टी मंगलबार चुट्टी आथरे अच्छ ये जनम अस्तमी और ये इस समझ गया नहीं में इसा उमअटे wish पाक और फूमाटो थै किसी ने होम दिलिवर Dollar हो सव तो पेश है अमरसरी फिश ए केसे पिर उइसा है, मली पिर है ओल फूढ स्टीजिдо भी जिति नूर्ष मट्री मिलते हैं यह फिश चिप्स लेकिन यह मौसम अभी सर्दियों में आओगे तो यहां वराइटी ज्यादा मिलेगी लेकिन आपको आइडिया लगजेगा मली फिश 200 गराम 300 रुपे की है और तंदूरी चिकन फुल 300 रुपे का और हाफ 500 रुपे का रेट रिजनेबल है अगर आपने हमार दूसरी वीडियो देखे हो दिल्ली पंजाब हर्याना के तो उसके हिसाब से बहुत ही कंपिटिटिव प्राइजिंग और यह देखे इनका बार्बे की उपे कंदूरी चिकन सजा हुआ बिलकुल लाल सुर्क और उसके ओपर लगाते हुए यह बटर और यह थोड़ी दिर म है कि अगर जाए आए बटर इनको बार निकाल लिया जाता है और उसके ठोड़ी देर हवा लगने के बाद डुबारा डाल लिया जाता है ताकि सूपर कृस्प हो जाए बड़िया फ्राई हो जाए और यह चाट मसाला जाते वे इनका यह देखें दो टाइब के मसाले गए एक भी नहीं दो टाइब के और यह धाई सो ग्राम है जिसकी कीमत है तीन सो रुपे और यह इनकी स्पेशल चट्रनी है तो देखिए दो टाइब की फिश आ गई है कैमरा क्लोस लाइए देखिए फ्राइड फिश है यह पाईया फिश है जिसकी कीमत है तीन सो रुपे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा तेरा के करीब पीसिस है और जो यह रोस्टेड वाली है इसक दो आठ बड़े बड़े डीसेंट पीसिस है यह देखिए साइज देखिए फिश का ऐसे तंदूरी में आठ पीस है और फ्राइड में बारा तेरा पीस है यह देखिए साइज देख लीजिए और बराबर में रोस्टेड चिकन जो आपको हमने बार्बीक्यू होता हो दिख और रोस्टेड पे भी सबसे पहले रोस्टेड वाली यह देखिए यह मैंने की चटनी में डिप यह हाथ में पकड़ लिया प्याज वैसे फिश फ्राइड फिश मुझे मूली के साथ सफेद मूली होती है उसके साथ ज्यादा पसंद है लेकिन यह मूली वाला सीजन नहीं ह जब ठंडा मोसम आएगा तब नजारे अलग होंगे इसको टेस्ट करते हैं मुझे सबसे बहले जी जब फिश खाते है ना फिश जुबान पे रखते ही कैसी फील आती है जब मैं यह जुबान पे रख रहा हूं मेरा मन कर रहा है कि मैं दूसरा पीस उठा के फटा फटा बढ़िए जमा जम अलकी बारिश हो रही है इसका मजा दो गुना हो गया है अ अधिक अन्दर से पिश साफ सुतरी बड़िया गवाल्डे की फिश और इसकी उपर मेरी नेशन है हलकी पतली कोटिंग है उसकी और जो उपर चाट मसाला डाला गया है वह अलका सा एक अलग हि साले का ही टेस्ट अरहा हो जैसे कि आपने देगा था बड़ी सारी क्वांटिटी उन्हों ने छिड़की ती लेकिन यह हल्का फ्लेवर्फुल मसाला है जो इसका टेस्ट एन्हांस कर रहा है मेरी तरफ से इस पेश को थम लाग अब यह देखिए हमने इनकी रोस्टेड वाली है यह देखिए इसकी मेरी नेशन भी थोड़ी अलग है यह देखिए इसकी थोड़ी टेज मसाले थोड़ी सी स्पाइसी है यहां और जो इनकी चटनी है वो हल्की सी लगाओ हल्की सी डिप करके लगाओ वो एक अच्छा किक देरी है दोनों ही फिश लाजबाब है यह ऐसी जगह है जहां मैं दुबारा आके खाना पसंद करूंगा और मैं इंतजार करूंगा कि जिम मैं नेक्स सेम अंबाला हूं मोसम ठंडा हो चुका हो और जो इनकी फिश की और वराइटी है वो भी के लिए हो मज़ा आएगा मैं दुबारा यह आओंगा और मैं आपको यह कहूंगा अंबाला आना जाना होता है को शाम की चोटी सी नॉन्वेज भूग के लिए को जगह डूंड रहे हो पॉफेक्ट है फिश के लिए मुर्गा देखते हैं खाके और यह देखे इनका तंद आज कल लोग क्या करते हैं मक्षन मलाईयें डालके फ्लेवर तेयार करते हैं यह ओल्ड स्कूल स्टाइल तंदूरी चिकन है और बहुत फ्लेवर्फुल है इसके साथ कोई चेड़ चाड़ की दूरत निया है जो पर चाड़ मसाला डाला गया है उसमें हलका असन निम्बू नचोड़िये हलकी सी चट्मे लगाईये एवन चीज़ है नजारे आजेंगे तीन चीज़े खाई तीनों ही हाईली रिकमेंडेड़ है अभी अंबाला मैं थोड़ी देर और हूँ यहां डिनर करके जाऊंगा और कोशिश है आपके लिए एक बढ़िया जगा ढूंड के ल जाइब के लिए नचोड़िये खाईये खाईबपरके लिए मिलागी अंबाला मैंने सी ची पहाईब से अटर वाहई रहाईब।